हेलो फ्रेंड्स, आपको आप ही के अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जहां पे मैंने टाटा स्टील में यहां पे एग्जीक्यूशन के बाद प्रॉफिट दिखाया था। अभी कुछ लोग बहुत गलत कमेंट करके बता रहा है कि मैंने यहाँ पे सेल क्यों नहीं दिखाया, यहाँ पे जो सेल ट्रिगर हुआ। आज मैं उसी का एक्सप्लेनेशन दूंगा कि मैं यहाँ पे क्यों सेल नहीं दिखाया और सिर्फ बाई के तरफ क्यों दिखाया। दोस्तों, आप देख पा रहे हो, अगर आप वीडियो भी देखे हो तो आप जानते होंगे कि ये जो फ्लैग पैटर्न है इसी के बेसिस पे मैंने ये ट्रेडिंग लेवल आपको दिया था कि कौन सा लेवल पे बाई और कौन सा लेवल पे सेल करना है। लेकिन फ्रेंड्स, उसके बाद ओपनिंग देखिए, ओपनिंग जो हुआ वही फ्लैग पैटर्न के बाहर हुआ और वो भी ऊपर के तरफ, मतलब फ्लैग पैटर्न को ब्रेकआउट करके ओपन दे रहा है। तो अगर कोई फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट ऊपर के तरफ हो रहा है, क्या आप उस स्टॉक में सेल करोगे? और फ्रेंड्स, ये common sense है कि अगर कोई फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट ऊपर के तरफ हो रहा है और ओपनिंग के टाइम ही हो रहा है तो आप उस स्टॉक में सेल नहीं करोगे। फ्रेंड्स, कुछ लोग इसको लेके बहुत गलत कमेंट किए हैं, तो इसलिए मैं इसका एक्सप्लेनेशन भी आज पोस्ट कर रहा हूं। ट्रेडिंग दोस्तों कोई आंख बंद करके करने वाला चीज नहीं है। यहाँ पे एटलीस्ट आपको technical नॉलेज कम है, फंडामेंटल नॉलेज कम है, सब मैं मानता हूं, लेकिन common sense का तो यूज कीजिए। जब मैं रात को ये सब पैटर्न पोस्ट करता हूं, मुझे पता नहीं होता है कि सुबह उसका ओपनिंग कहां पे होगा। तो एटलीस्ट ओपनिंग अगर बाई साइड में हो रहा है, ब्रेकआउट देके हो रहा है, तो एटलीस्ट सेल तो मत कीजिए। स्टॉक की ओपनिंग देख के आपको इतना तो डिसीजन लाइव मार्केट में लेना पड़ेगा कि आपको बाइंग करना है, सेलिंग करना है, कहां पे ओपन हो रहा है, वो देख के आपको इतना तो डिसीजन लेना पड़ेगा ना दोस्तों। पूरा का पूरा आंख बंद करके ट्रेडिंग तो नहीं हो सकता है। तो फ्रेंड्स, यही रीजन था कि सुबह ये ब्रेकआउट देके बाई साइड में ओपन हुआ है तो इसमें मैं सेलिंग नहीं कर सकता, तो इसीलिए मैंने सेल साइड का जो एसएल है उसको नहीं दिखाया। और अगर आपको नॉलेज चाहिए, लाइव मार्केट में गाइडेंस चाहिए, तो मेरा Telegram चैनल आपके लिए खुला हुआ है। वहां पे मैं सुबह से दोपहर तक सबको गाइड करता रहता हूं और वो भी फ्री में, उसके लिए कोई चार्जेस नहीं लेता हूं। तो आपको अगर गाइडेंस चाहिए लाइव मार्केट में तो आप ज्वाइन करो ना Telegram चैनल पे, वहां पे डिस्कशन बोर्ड पे पूछ लो कि सर लेना है नहीं लेना है, कहाँ पे ओपन हो रहा है, सब कुछ मैं वहां पे बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये था टाटा स्टील में सेल ट्रेड ना लेने का एक्सप्लेनेशन। आशा करता हूं आपको ये एक्सप्लेनेशन ठीक ठाक से समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए ताकि दूसरे भी इसको देखे और वो जाने कि कैसे ट्रेड करना होता है। और कमेंट करके बताइए कि ये जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बोला ये आपको प्रॉपरली समझ में आया है कि नहीं आया है। नहीं तो मैं और एक डिटेल्ड वीडियो इसके ऊपर बनाऊंगा और आप लोगों को समझाऊंगा कि कैसे पैटर्न के बेसिस पे ट्रेड लेना होता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एडुकेशनल वीडियो में।